आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जिससे आप passport size photo खुद बना सकते हैं और अपने मोबाइल से प्रिंट भी कर सकते हैं। Because passport size photo की डिमांड आजकल एप्लीकेशन फॉर्म भरने में, पैन कार्ड बनवाने में, आईडी कार्ड बनवाने में हर जगह इस्तेमाल किया जाता है। आप अपने मोबाइल से ही इसे बना सकते हैं और प्रिंट भी कर सकते हैं। तो चलिए इसे जान लेते हैं आप इसे कैसे इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से या आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद जब अब इस, इस एप्लीकेशन को आप ओपन करेंगे, ओपन होने के बाद यहाँ पे आप क्लिक करेंगे गेट स्टार्टेड पे। इसके बाद इस एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरह से आपको देखने को यहाँ से मिल जाएगा। यहाँ आप क्लिक करेंगे न्यू फोटो पे। इसके बाद दोस्तों यहाँ आप टाइप करेंगे India, टाइप करेंगे यहाँ पे टाइप करेंगे India. इसके बाद India में आप जो भी साइज़ बनाना चाहते हैं, जैसे स्टम्प साइज़ की फ़ोटो बनाना चाहते हैं पैन कार्ड के लिए, पीसीसी के लिए, पीआईओ के लिए, या आप VISA के लिए बनाना चाहते हैं, passport size photo बनाना चाहते हो, तो यहाँ से आप जो भी बनाना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट करके बना सकते हैं। हमको बनाना है passport size photo, तो इसके लिए क्लिक करेंगे इस पर। यहाँ से दोस्तों आप इमेज का रेजोल्यूशन सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद करेंगे ओके। इसके बाद आपको यहाँ पे गाइड मिल जाएगा, फोटोग्राफर गाइड, कि आपको कैसे फ़ोटो खींचनी है। अगर आपने फ़ोटो कैमरा से खींचना है तो उसके लिए आपको गाइड यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आपने पहले से फ़ोटो खींच करके गैलरी में रखा है तो उसको बनाने के लिए आप करेंगे गैलरी पे क्लिक। इसके बाद आप यहाँ से करेंगे उस फोटो को चूज़। इसके बाद आप क्लिक करेंगे यहाँ स्टार्ट एडिटिंग पे क्लिक कर देंगे। स्टार्ट एडिटिंग पे क्लिक करने के बाद ये एप्लीकेशन फ्री का है तो कुछ आपको ऐड देखने पड़ जाएंगे, तो आप करेंगे यहाँ पे कंटिन्यू विथ एड्स। इसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट क्लिक करने के बाद आप यहाँ फिर करेंगे क्रॉप। यहाँ आप करेंगे क्रॉप पे क्लिक। क्रॉप पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप स्क्रीन को एडजस्ट कर लेंगे। क्रॉप पे क्लिक करने के बाद आपको जहाँ तक क्रॉप करना है आप यहाँ से क्रॉप कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे क्रॉप पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ से फ़िल्टर को चूज़ कर लेंगे। आप जो भी फ़िल्टर रखना चाहते हैं यहाँ से आप रख लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से इसके बाद करेंगे सेव। इसके बाद इसको स्किप कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ से दोस्तों कर लेंगे इसको, आप जेपीजी में करना चाहते हैं या पीएनजी में, तो आप यहाँ से चूज़ कर लेंगे। अगर आप चाहते हैं कि फ़ोटो के बाहर आप आउटलाइन देना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे ऐड आउटलाइन पे क्लिक करके इसका आप यहाँ से आउटलाइन यहाँ से जो भी कलर देना चाहते हैं यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद क्लिक करेंगे यहाँ पे डन पे। इसके बाद इसको कर लेंगे सेव।
सेव पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से सेव पे जब क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ से आप करेंगे प्रिंट मल्टीपल कॉपीज़, इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ से दोस्तों आप पेपर साइज़ को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से हम कर लेते हैं A4 साइज़, यानी 32 से 36 कॉपीज आपको यहाँ पे मिल जाएगा। चलिए कर लेते हैं A4 साइज़। इसके बाद यहाँ से आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप करेंगे सेव। इसके बाद यहाँ से आप करेंगे सेव। सेव करने के बाद आप जाएंगे यहाँ पे फिनिश। इसके बाद आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से आप फोटो को इस पर क्लिक करके प्रिंट यहाँ से कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न है, कोई सवाल है तो आप हमसे कमेंट्स में सवाल पूछ सकते हैं।